Overlord के फैंस का स्वागत है। इस वीडियो में हम Overlord के दूसरे सीजन में गहराई से उतर रहे हैं, जहां स्टेक्स ज़्यादा हैं, लड़ाइयां और भी इंटेंस हैं और वर्ल्ड बिल्डिंग भी रिच है। चाहे आप अपनी याददाश्त ताज़ा करना चाहते हों या अगला सीज़न देखने से पहले कुछ नया देखने आए हों, हम आपको सीज़न दो के हर मेजर इवेंट और प्लॉट ट्विस्ट को दिखाएंगे। अगर आपने हमारा सीज़न एक रिकैप मिस कर दिया है तो चिंता न करें, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से उसे देख सकते हैं। अब चलिए सीधे एक्शन में उतरते हैं। स्लेन थियोक्रेसी में ब्लैक स्क्रिप्चर के कैप्टन और जैशी जेत्सु मैजिक कास्टर के रूप में Ainz Ooal Gown की बढ़ती सेलिब्रिटी की मिस्ट्री और हाल ही में हुए एक वैम्पायर अटैक के बारे में बात करते हैं, जिसमें स्क्रिप्चर के दो मेंबर्स मारे गए और लेडी कैरे गंभीर रूप से घायल हो गईं। जेशी एन्स की बात करती है क्योंकि वह एक ऐसा आदमी है जो उसे हरा सकता है, जो उसकी एक ज़्यादा पावरफुल बच्चा पैदा करने में मदद कर सकता है। इस बीच एक दूसरी जगह पर ओरिजिनल तेरह हीरोज का फॉर्मर एडवेंचरर रिग्रेट और प्लैटिनम ड्रैगन लॉर्ड इस पॉसिबिलिटी पर चर्चा करते हैं कि वाई जी जी ड्रेसिल का एक डार्क और पावरफुल प्लेयर इस नई दुनिया में आ चुका है। रीएस्टीज कैपिटल में गेजेफ स्ट्रोनॉफ राजा के साथ है क्योंकि किंगडम के नोबल्स एनुअल वॉर को बहरूत तक लाने का फैसला करते हैं। राजकुमारी रेनर और उसके बॉडीगार्ड क्लाइम की एक विजिट के बाद राजा गाजेफ को बचाने के लिए अपना आभार दिखाने के लिए Ainz Ooal Gown से मिलने की रिक्वेस्ट करने के लिए गाजेफ से पूछता है। एंज मोमोन के रूप में एक काम खत्म करने के बाद नजारिक के पास लौटता है ताकि अल्बेडो को यह इन्फॉर्मेशन दे सके कि उसने मैप पर नाजरिक की पोजीशन के पास की दुनिया में नोटेबल नेशन स्टेट्स के बारे में क्या सीखा है। इस बीच शॉल्टियर शराब पीकर खुद को बेहोश कर लेती है, जबकि सेबस का सहायक बटलर इक्लेयर उसे खुश करने की कोशिश में फेल होता है। कोसाइटस को Lizard Men के साथ लड़ाई शुरू करने और अनडेड की आर्मी बढ़ाने के लिए भेजा जाता है। Lizard Men विलेज में ग्रीन क्लॉ ट्राइब के सरदार शासरियू अपने छोटे भाई झारियुसु के साथ कुछ बात करता है, तभी बादलों से एक मॉन्स्ट्रस चीज आती है। आसमान से उतरने वाली ये डार्क चीज ग्रीन क्लॉ ट्राइब के Lizard Men को आठ दिनों के समय में होने वाले युद्ध की चेतावनी देने वाला एक फोर वार्निंग है।
झारियुसु बाकी Lizardmen tribes Small Fang, Razor Tail, Dragon Tusk और रेड आई के साथ अलायंस करने की सलाह देता है। झारियुसु को उसके भाई ने बाकी ट्राइब्स के साथ अलायंस करने के लिए दूत बनने की अनुमति दी है। रेड आई ट्राइब में पहुंचकर झारियुसु की मुलाकात विलेज के interim chief priestess Crush Lulu से होती है। उसे देखकर वह उससे शादी करने की बात कर देता है। एक ऑकवर्ड शुरुआत के बाद दोनों एक अलायंस पर चर्चा करते हैं और आम सहमति पर पहुंचते हैं। अलायंस का प्लान बनाते हुए झारियुसु और क्रश ड्रैगन टस्क विलेज पहुंचते हैं और सरदार जैनबुरु गुगु से मिलते हैं, जिसे भी हेराल्ड का मैसेज मिला था, लेकिन वे अलायंस में तभी शामिल होंगे जब झारियुसु कॉम्बैट में अपनी काबिलियत साबित करेगा। नाजरिक में वापस डेमियर्स इक्लेयर से बात करता है और ये पता चलता है कि दोनों को इक्लेयर के हिडन एजेंडा के बारे में पता है कि वह नाजरिक के थ्रोन को लेना चाहता है, क्योंकि यह अंकोरो मोची मोची द्वारा उसका डिज़ाइन था। नाजारिक की एक नकली रेप्लिका के कंस्ट्रक्शन के दौरान कोसाइटस को उसके सबॉर्डिनेट्स द्वारा डेमियर्स के स्क्रोल मिशन और रेगुलरली रिपोर्ट करने की ज़रूरत के बारे में बताया जाता है। कोसाइटस कुछ दिनों में आने वाले युद्ध के लिए अपनी आर्मी को तैयार करता है। जैनब्रू झारियुसु से लड़ता है और वे एक साथी के लिए चीफ और क्रश के रोल पर दांव लगाते हैं। झारियुसु को एहसास होता है कि उसकी फिजिकल स्ट्रेंथ जैनब्रू से कम है, लेकिन वह अपने फ्रॉस्ट पेन, एक मैजिक आइटम का यूज करके जैनब्रू को हर हमले में जमा देता है, जिससे जैनब्रू को एहसास होता है कि वह एक ऐसे आइटम से लड़ नहीं सकता जो उसे लड़ते हुए मार देगा। ग्रुप पार्टीज अलायंस के लिए इकट्ठा होती है, जिसमें ड्रैगन टस्क भी इसमें शामिल होता है। हेराल्ड के मैसेज के पहले हमले की जगह रेजर टेल ट्राइब की ओर बढ़ते हुए शसरियु तीनों का स्वागत करता है। कोसाइटस एक क्रिस्टल मॉनिटर पर उन्हें देखता है और हमले का ऑर्डर देता है। लिजर्डमैन ने एक मॉडरेट लड़ाई करी जब तक कि पांचों चीफ अपनी मैजिक कास्टर एबिलिटीज का यूज करके स्वाम्प एलिमेंटल्स को जल्दी से बुला नहीं लेते। कोसाइटस ने इनसाइट के लिए डेमियर्स को मैसेज भेजा और उसे इन्फॉर्म किया कि वह खुद सोचे कि लिजार्डमेन्स के खिलाफ ट्रूप्स को कैसे राशन और तैनात किया जाए, क्योंकि यह लॉर्ड एंस की इच्छा हो सकती है। कोसाइटस ने एक एल्डर लिच कास्टर कमांडर को लड़ाई में शामिल किया, जिसने आसानी से रेजिस्टेंस को खत्म कर दिया। लड़ाई में शामिल होने का मौका देखकर झारियुसु ने अपने साथी हाइड्रा स्नेक रोरोरो को सैक्रिफाइस कर दिया ताकि वह क्रश और जनबुरु के साथ लड़ने के लिए लिच के करीब जा सके, जो बाद में घायल हो गए, जिससे झारियुसु को खुद को और लिच कमांडर को एक बड़े आइस केज में फंसाने के लिए अपनी बची हुई स्ट्रेंथ जुटानी पड़ी।
बहुत दर्द और कई हमलों के बाद झारयुसु कोहरे में लिच पर अचानक हमला करके और अपने फ्रॉस्ट पेन को उसके सिर में डालकर जीत हासिल करता है। लड़ाई में लिजर्डमेन्स की जीत के साथ कोसाइटस को अब एंजर को जवाब देना होगा। लिजर्डमैन जीत का जश्न मनाते हैं। झारयुसु और क्रश एक टेंट में अकेले शर्मा रहे थे। तभी जेनबुरु अचानक अंदर घुस आया और सोचने लगा कि क्या वे मजे कर रहे हैं, जिससे वे चौंक गए।
Yeah, boy.
नाजारिक में वापस एंज ने आठवीं मंजिल के गार्डियन विक्टिम को दूसरों से मिलवाया ताकि वे कुछ एनकाउंटर्स के लिए तैयार रहें। डेमियर्स शीप बीस्टमैन का यूज करके हायर क्वालिटी स्क्रोल्स बनाने में सफल रहा। अंत में जब कोसाइटस हार गया तो एंज ने बताया कि उसने कोसिटोस को एक कमज़ोर आर्मी दी ताकि वह एक लीडर के रूप में रिसोर्सेज को अडेप्ट और रीअप्लाई करना सीख सके। क्योंकि कोसाइटस की सारी फोर्सेज लो टियर अनडेड थीं, इसलिए नाजरिक के लिए कोई जोखिम नहीं था। लेकिन कोसाइटस को सज़ा का सामना करना होगा, यानी उसे लिजार्डमैन को ख़त्म करना है। लेकिन कोसाइटस ने लिजार्डमैन को छोड़ देने के लिए कहा। जब एंज पूछता है कि ऐसा क्यों है, तो डेमियर्स आगे आकर कहता है कि इससे उन्हें यह देखने में मदद मिल सकती है कि नाजरिक के अंडर नए लोगों पर राज करना कैसे काम करेगा, क्योंकि उन्हें फ्यूचर में इसकी ज़रूरत पड़ सकती है और अभी से शुरू करने से उन्हें प्रिपेयर होने में मदद मिलेगी। एंज सहमत हो जाता है, लेकिन मांग करता है कि कोसाइटस बिना किसी डर के उन पर राज करे। एंज सिर्फ कोसाइटस का फ्री ओपिनियन सुनना चाहता था। उसने अपने गार्डियन से उसके ऑर्डर्स पर सोचने को कहा ताकि नाजरिक को ज़्यादा बेनिफिट मिल सके। अगले दिन गार्डियंस और एंस खुद बैटलफील्ड में फोर्स के एक ग्रैंड शो में लौटते हैं। लेक को जमाते हुए गरगंचुआ लेक के सेंटर में एक बड़ा पत्थर फेंकता है और अनडेड एंस के लिए एक शाही जुलूस निकालते हैं ताकि वह ऊपर बैठ सके और लिजार्डमैन्स के सामने बोल सके। जब शाशा भाई रिप्रेजेंटेटिव्स के रूप में काम करते हैं तो डेमियर्स कंट्रोलर मैजिक का यूज़ करके उन्हें ठीक से झुकने के लिए कहता है। कोसाइटस चार घंटे में उनसे अकेले लड़ने के लिए आएगा और अगर वे जीत जाते हैं तो वे हमेशा के लिए नाजरिक से फ्री हो जाएंगे। पांचों ट्राइब्स के लीडर्स सिर्फ खुद ही जाना चाहते हैं, जबकि क्रश पीछे रहकर लीड करेगी। जब वह इसके खिलाफ आर्ग्यू करती है तो ट्राइब के लीडर्स झारियुसु को उससे बात करने के लिए छोड़ देते हैं। वे दोनों स्वीकार करते हैं कि उनकी मौत होगी और क्रश झारियुसु से मांग करती है कि वह उनके प्यार को बनाए रखने के लिए उसे प्रेग्नेंट करे। Lizardmen champions Shasha brothers, जेनबुरु, क्यूकू जुजू और सुक्यू जुजू के साथ कोसाइटस के साथ लड़ाई के लिए तैयार होते हैं। उनकी प्रिपरेशन के दौरान एन्स और उसके गार्डियंस ऑपरेशंस के एक टेम्पोरेरी बेस में जाते हैं। अपने गार्डियंस द्वारा खुद के लिए एक सिंहासन देखने पर वह शॉल्टियर को उसकी पनिशमेंट के रूप में कुर्सी के रूप में इस्तेमाल करता है, जिससे अल्बेडो को गुस्सा आता है। लिजर्डमैन को देखते समय रिमोट व्यूइंग का मिरर झारियुसु और क्रश को सेक्स करते हुए देखता है।
लिजार्डमैन चैंपियन तैयार खड़े हैं और कोसाइटस अपने फ्लोर गार्डियन गियर से लैस होकर लड़ाई करने के लिए आता है। कई लिजार्डमैन मर जाते हैं, केवल शाशा भाई ही रह जाते हैं। कोसाइटस उनके नाम पूछता है और उन्हें अपने गॉड स्लेइंग एम्परर ब्लेड द्वारा मौत का सम्मान देता है। कोहरे और सरप्राइज अटैक की चाल को दोहराते हुए उन्हें आसानी से काउंटर किया जाता है और शसरियू को मार दिया जाता है। बाद में एंस कोसाइटस को उसकी जीत के लिए बधाई देता है और क्रश को एक सौदे के लिए बुलाता है, जिसमें उसे विद्रोह के किसी भी शक के लिए उसके लोगों की रिपोर्ट और निगरानी करनी होगी और एंज जारियुसु को रिवाइव करेगा। क्रश सहमत हो जाती है और एंज जारियुसु को विलेजर्स के बीच रिवाइव करता है, जो अब उसे भगवान के रूप में मानते हैं। अपनी निष्ठा की प्रतिज्ञा करने के बाद झारियुसु अपने भाई और जैनबुरु को भी रिवाइव करने के लिए कहता है और एंज लिजार्डमैन द्वारा उनके शरीर को सेव करने को कहता है। रीएस्टीज कैपिटल में रहते हुए सेबस जादूगर के गिल्ड में एक स्पेल स्क्रोल खरीदने जाता है और मैंशन वापस जाते समय एक घायल औरत से टकराता है। अपने क्रिएटर प्लेयर टच मी के वर्ड्स को याद करने के बाद वह उसे सुरक्षित जगह ले जाने का फैसला करता है। जिस आदमी ने उसे फेंक दिया था, वह सेबस से ऐसा न करने की विनती करता है क्योंकि उसे एक एसेट ले जाने के लिए आठ अंगुली क्राइम सिंडिकेट द्वारा मार दिया जाएगा। सेबस ने जवाब में उस आदमी को शहर से भागने के लिए पैसे दिए। वापस आने पर सेबस उस लड़की को लेकर आता है और उसके घाव को ठीक करने के लिए सॉल्यूशन से कहता है। जागने पर उसे खाना खिलाया जाता है, जो अपना नाम टाओरे बताती है। सेबस सॉल्यूशन को लॉर्ड एंज को ये न बताने को कहता है, यह कहते हुए कि एक छोटी सी ह्यूमन गर्ल के बारे में जानना उनके समय के लायक नहीं है। इस बीच गाजेव ब्रेन अनग्लॉस के साथ नाश्ता करता है, जो शाल्टियर के साथ एनकाउंटर के बाद डिप्रेसिव स्टेट में है। एकांत एरिया में adamantite adventurer team Blue Rose एक अनधिकृत फसल को नष्ट कर देती है, जिसका उपयोग ब्लैक डस्ट नामक एक शक्तिशाली नारकोटिक के उत्पादन में किया जाता है। स्काउटिंग करते समय ब्लू रोज मेंबर की ईविल आई को कोड के साथ एक मैसेज मिलता है, जो उन्हें एट फिंगर्स के लीडर्स तक ले जा सकता है। उसी समय एट फिंगर्स सिक्योरिटी के हेड जीरो ने स्लेव डिपार्टमेंट के हेड को को डॉल से वादा किया कि उसके आदमी लड़की को लौटा देंगे। जब एन्स न्यू वर्ल्ड के फाइनेंसेस को रिव्यू करता है तो उसे लिजर्डमैन बजट और अंडरकवर नजारिक एजेंट्स के लिए फंड्स को मैनेज करना मुश्किल लगता है। नाबे के रूप में नारबेरल एंजर के पास एक्सचेंज बॉक्स पर अप्रेजल एक्सपेरिमेंट करने के लिए खरीदे गए और सैंपल्स के संबंध में आती है, यह देखने के लिए कि किस ओर से सबसे ज्यादा गोल्ड मिलता है।
दूसरी ओर क्लाइम को गजेफ द्वारा एक प्रैक्टिस सेशन दिया जाता है जो क्लाइम को Ainz Ooal Gown के बारे में बताता है जिसने उसकी जान बचाई है। सेशन के बाद गाजेफ अपने वाइस चीफ को बताता है कि क्लाइम की पावर एक गोल्ड रैंक्ड एडवेंचरर से आगे नहीं जा सकती है और उसके एफर्ट से इसमें कोई बदलाव नहीं आएगा, लेकिन वह अभी भी एक्सपीरियंस से सीख सकता है। प्रिंसेस रेनर से मिलते हुए क्लाइम को ब्लू रोजेस की लीडर लैक्यूस एल्विन डेल एंद्रा से ब्लू रोजेस के जुड़वा असैसिन्स में से एक टीना के साथ मिलवाया जाता है। रेनर के गाइडेंस में उन्हें पता चलता है कि ब्लैक डस्ट क्रॉप में उन्होंने जो कोड ढूंढा था वह वास्तव में कैपिटल सिटी में एट फिंगर्स के लिए ज़रूरी लोकेशंस की एक लिस्ट है। एक जगह लिस्ट में नहीं है जो कैपिटल में एक अंडरग्राउंड ब्रॉथल है और ब्लू रोजेस क्लाइम को भी इन्वेस्टिगेट करने को कहते हैं। इस बीच सेबस ने टावरे को उस मैनर की मेड के रूप में काम पर लगा दिया जिसका इस्तेमाल वह और सॉल्यूशन उस पहचान को बेहतर ढंग से कवर के रूप में कर रहे थे, लेकिन बाद में सक्यूलेंट और कांस्टेबल स्टैफन हैविश ने उन्हें ढूंढ लिया। दोनों सेबस द्वारा एंटी स्लेव लॉज के बावजूद टावरे को खरीदने के लिए मुआवजा मांगते हैं ताकि उसके अपराध के लिए माफी मिल सके। सेबस को अपने प्रपोजल पर सोचने के लिए दो दिन का समय देते हुए दोनों चले जाते हैं। बाद में सॉल्यूशन एन्स को मैसेज देती है कि सेबस उन्हें धोखा दे सकता है। क्लाइम एक जगह जाता है जहां गगारन और ईविलाई लंच कर रहे हैं और उन्हें बताता है कि लैक्यूस चाहती है कि वे काम के लिए तैयार रहें। जैसे जैसे बातचीत आगे बढ़ती है, ईविलाई उन दोनों को नई अडामेंटाइट टीम डार्कनेस के बारे में बताती है जो एडवेंचरर मोमोन और नाबे से बनी है और गगारन उनके कारनामों से हैरान रह जाता है। इस बीच ब्रेन अनग्लॉस गाजेफ के लिए काम करता है और एक भीड़ के पास से गुजरता है जहां नशे में धुत लोगों का एक ग्रुप एक लड़के को मारता है। क्लाइम भी भीड़ के पास से गुजरता है। दोनों देखते हैं कि सेबस सिर्फ एक मुक्का मारकर मामले को सुलझा देता है। उसका का पीछा करते हुए एक गली में क्लाइम सेबस से हाल ही में उसे देखने के बाद स्ट्रेंथ का एक क्विक लेसन मांगता है। सेबस क्लाइम को भरोसेमंद मानता है और उसे एक लेसन देता है कि मौत के डर पर कैसे काबू पाया जाए। क्लाइम की भावनाओं को मौत के इरादे से भरकर क्लाइम रेनर के बारे में सोचकर अपने डर पर काबू पाकर आखिरी मौके पर बच जाता है। ब्रेन, जो पीछे यह सब देख चुका है, क्लाइम के इंटेंस फियर पर काबू पाने की एबिलिटी से प्रभावित होता है और सेबस से भी सीखने के लिए कहता है। हालांकि तीनों को सक्यूलेंट द्वारा भेजे गए पांच असैसिन्स ने घेर लिया है, जिनमें से सेबस तीन को मार देता है, जबकि बाकी दो को ब्रेन और क्लाइम संभालते हैं।
अपने हमलावरों को मार गिराने के बाद सेबस एक स्किल का यूज करके उनमें से एक से आसानी से पूछताछ करता है कि सक्यूलेंट और एट फिंगर्स को कहाँ ढूंढा जाए। तीनों एक दूसरे के प्रति बढ़ते सम्मान से एक साथ आगे बढ़ते हैं और रीएस्टीज के कैपिटल में एट फिंगर्स को नष्ट करने के लिए आगे बढ़ते हैं। सेबस, ब्रेन और क्लाइम ब्रॉथल पहुंचते हैं और दो रास्तों का यूज करते हैं, मेन ब्रॉथल का सामने का दरवाज़ा और अंडरग्राउंड स्टोरेज एरिया की साइड एंट्रेंस। सेबस दोनों को पहले से चेतावनी देता है कि अगर ज़रूरत पड़ी तो वह अंदर मौजूद विरोधियों को मार देगा और दोनों समझ गए। वे केवल यह मांग करते हैं कि एट फिंगर्स के लीडर्स कोको डॉल और सक्यूलेंट को पकड़ लिया जाए। सेबस आसानी से स्टील का दरवाज़ा हटाता है और गार्ड को हराता है और कांस्टेबल स्टफन हेविश को एक गुलाम लड़की पर बेरहमी से हमला करते हुए पाता है। सेबस स्टफन को खूनी हालत में थप्पड़ मारता है और कांस्टेबल द्वारा पैसे देने की बात करता है तो सेबस कहता है कि वह जिंदा रहने के लायक नहीं है और उसे लात मारकर आधा कर देता है। ब्रेन और क्लाइम अपने विरोधियों को रोकते हैं और अंडरग्राउंड स्टोरेज के ट्रैप डोर का पता लगाते हैं। जब ब्रेन क्लाइम को निगरानी में रखते हुए आगे जाता है तो कोको डॉल और सक्यूलेंट उसके सामने एक छिपे हुए पैसेज से पहुंचते हैं। सक्यूलेंट अपने इल्यूजन मैजिक का यूज करके क्लाइम को घायल कर देता है, जब तक कि ब्रेन वापस नहीं लौटता और उसे अपनी गॉड स्लैश टेक्निक से हरा नहीं देता। तीनों एट फिंगर्स में से दो को पकड़ने में सफल होते हैं और अपने अपने घर लौट जाते हैं। सेबस मैनर में लौटता है, लेकिन सोल्यूशन अपने प्लेयडीज पोशाक में होती है। उसे बताती है कि एन्स अगले कमरे में उससे बात करने के लिए इंतजार कर रहा है। क्लाइम के जाने के बाद रेनर उस मेड को बुलाती है जिसके बारे में उसे पता है कि वह उस पर जासूसी कर रही है, ताकि उसे बता सके कि क्लाइम कितना अमेजिंग था, लेकिन वह वास्तव में मेड को मारने की प्लान बनाती है क्योंकि उसने क्लाइम का मजाक बनाया था। देर रात जीरो सिक्स आर्म्स के बाकी मेंबर्स को सेबस, क्लाइम और ब्रेन को मारने के लिए इकट्ठा करता है। एन्स, डेमियर्स, विक्टिम और कोसाइटस को गवाह बनाकर सेबस के पॉसिबल बिट्रेयल की जांच करता है। वह सेबस को अपनी वफादारी कंफर्म करने के लिए टाउरे को मारने का ऑर्डर देता है। सेबस ऐसा करता है और कोसाइटस द्वारा उसके हमले को रोकने के बाद वह नाजारिक का एक सच्चा सर्वेंट साबित होता है। असली एंस के आने के बाद ओवरलॉर्ड टाउरे का पूरा नाम सुनता है और उसे पता चलता है कि वह निन्या की बहन है। इस तरह वह सेबस के उसे एक प्रोविजनल मेड के रूप में रखने की रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करता है। रॉयल पैलेस में रेनर और ब्लू रोज एट फिंगर्स पर रेड्स पर चर्चा करने के लिए मिलते हैं और मार्क्विस रेवेन और प्रिंस जैनक रेड्स की कमी के समाधान के साथ आते हैं।
रेनर के असली पर्सोना और क्लाइम के लिए उसकी भावनाओं के बारे में जानने के बाद वह बताती है कि उसके पास रॉयल और नोबल फैक्शंस के बारे में बहुत ही खतरनाक जानकारी है और रेवन को आठ अंगुलियों पर एक साथ रेड के लिए अपनी प्राइवेट आर्मी उधार देने के लिए मजबूर करती है। वह अनिच्छा से सहमत होता है और जैनक बताता है कि उनके सबसे बड़े भाई बार्बरो के पास एट फिंगर्स के साथ ट्रेड में एक छिपा हुआ स्टोर हाउस है, जिसे अब मैप में जोड़ा गया है। एक लंबे दिन के बाद सेबस और सोल्यूशन मैनर में टॉरे को गायब पाते हैं और सिक्स आर्म्स से सेबस को उसकी फ्रीडम के लिए चुनौती देने वाला एक नोट देखते हैं। एंस मोमोन के रूप में कहीं और बिजी है, अल्बेडो को रीइंफोर्समेंट्स भेजने के लिए रिले करता है। शुरू में एक इंसान की मदद करने में हिचकिचाहट होने पर वह सोचती है और आठ अंगुलियों को नष्ट करने के लिए डेमियर्ज को कमांड देने के लिए फोर्स भेजती है। सेबस के सिक्स आर्म्स से टाउरे को बचाने के लिए जाने के बाद डेमियर्स प्लियाडिज, मारे और शॉल्टियर को अपने ऑपरेशन गेहेना का प्लान बताता है। इस बीच रॉयल एनकैम्पमेंट में क्लाइम और ब्रेन फॉर्मर एडवेंचरर लॉकमायर के साथ मिलकर एट फिंगर्स के बेसेस में से एक पर रेड मारते हैं। वहां उनका सामना सेबस से होता है, जिसे सिक्स आर्म्स से लड़ने के लिए तीनों के साथ उसी बेस पर बुलाया गया था। जब सेबस सिक्स आर्म्स के चारों मेंबर्स से मिलता है तो वह उन्हें और आसपास के कस्टमर्स को मारने में कुछ ही सेकंड्स लेता है। सॉल्यूशन रिपोर्ट करती है कि जीरो यहाँ नहीं है। हिल्मा के घर पर वह अपने घर को झाड़ियों में घिरा हुआ पाती है। मारे से एनकाउंटर के बाद वह उसे घसीट कर ले जाने के लिए उसका पैर तोड़ देती है, जिससे एंटोमा को मैनर खाली करना पड़ता है। जब एंटोमा ह्यूमन बॉडी पार्ट खाती है तो गगारन का उससे सामना होता है और वह उससे लड़ता है, यह सोचकर कि वह एट फिंगर्स के साथ है। ब्लू रोज की मेंबर्स टिया और ईविल आई आते हैं और साथ मिलकर वे एंटोमा को हराते हैं। आखिरी हमले से पहले उसे जाल्दबाउथ द्वारा बचाया जाता है और सुरक्षित जगह पर ले जाया जाता है। डीमन की हेलफायर वॉल द्वारा गगारन और टिया के मारे जाने के बाद गुस्से में ईविल आई डीमन पर हमला करती है, लेकिन मोमोन के आने से रुक जाती है। ईविल आई जल्दबाओथ को हराने के लिए मोमोन से मदद मांगती है, जिसके लिए वह सहमत हो जाता है। मोमोन खुद को जल्दबाओत के बराबर साबित करता है और साथ ही ईविल आई का बचाव भी करता है, जिसके परिणाम स्वरूप ईविल आई के मन में मोमोन के लिए रोमांटिक फीलिंग्स डेवलप होती हैं। जल्दाबाओथ अंततः लड़ाई छोड़ देता है, यह दावा करते हुए कि वह शहर में एक आइटम को ढूंढने जाएगा। इस बीच ब्रेन, क्लाइम और लॉकमेयर टावरे को बाहर ले जाते हैं, जब उनका सामना जीरो से होता है, जो ब्रेन को लड़ाई के लिए चुनौती देता है। साथ में लॉकमायर और क्लाइम टावरे के रूप में सक्यूलेंट को हराने में कामयाब होते हैं, जबकि ब्रेन और जीरो बराबरी पर होते हैं।
असली टावरे के साथ सेबस अंदर आता है और लड़ाई का पता लगाता है। वह ब्रेन के साथ अपनी लड़ाई छोड़ देता है और सेबस पर अपना स्ट्रॉन्गेस्ट हमला करता है, जो उसे रोकता है और एक ही ड्रॉप किक से जीरो को मार देता है। जालदबाउत द्वारा बनाया गया आग का एक सर्कल शहर के अंदर दिखता है और सभी इसे देखते हैं। राजकुमारी रेनर एडवेंचरर्स और सोल्जर्स को रिंग में जाने और अंदर मौजूद डीमंस को मारने की तैयारी करती है। जल्दाबाउत से लड़ने के लिए मोमोन, नाबे और ईविलाई आगे बढ़ते हैं। एडवेंचरर कोalition रेजिडेंशियल सेक्टर में पकड़े गए सिविलियंस को बचाने के लिए आगे बढ़ता है, जबकि रॉयल गार्ड्स डीमंस की एक लहर को तब तक रोकते हैं जब तक कि मोमोन, नाबे और ईविलाई नहीं आ जाते। ब्रेन शॉल्टियर को देखता है और अपने साथियों को भागने का समय देने के लिए उसे चैलेंज देता है। Brain four fold slash of light से शॉल्टियर के नाखून को काटने में कामयाब हो जाता है और जब वह विचलित होती है तो खुशी खुशी पीछे हट जाता है। भागते समय शॉल्टियर क्लाइंब और लॉकमायर को देखती है, जो डेमियर्स द्वारा दिए गए ऑर्डर के तहत उन्हें पीछे छोड़ देती है। तीनों को सिविलियंस का एक वेयरहाउस मिलता है और वे अपने अपनों के लिए विनती करने वाले लोगों का सामना करते हैं और राजकुमारी के फैमिली सेपरेशन की थ्योरी को कंफर्म करते हैं। जब मोमोन, नाबे और ईविलाई का सामना जल्दाबाओत से होता है तो वे उसकी पांच डीमन मेड्स को देखते हैं, जहां फीमेल एडवेंचरर्स मेड्स को संभालती हैं। मोमोन जल्डाबाओत से लड़ता है, लैक्यूस डीमंस की भीड़ से लड़ती है, जब तक कि गाजेफ राजा की पर्सनल आर्मी के साथ नहीं आ जाता। दूसरी तरफ डेमियर्स और एंस एक बिल्डिंग में कुछ बात करते हैं और डेमियर्स के पूरे प्लान पर चर्चा करते हैं। अंत में मोमोन के फेम को बढ़ाने के लिए सारा दोष जाल्दाबाउत पर दिया जाना है। जब ईविलाई लड़ती है तो एक छिपी हुई नार बेरल अपनी तीन बहनों के साथ शांति से बातचीत करती है। जब मारे अर्थक्वेक सिग्नल देती है तो मेड्स अपने रोल्स में वापस आ जाती हैं। ईविलाई नाबे के साथ फिर से जुड़ जाती है और जाल्दाबाउत को मोमोन द्वारा सीन में धकेल दिया जाता है। जल्दाबाउत पीछे हट जाता है और अशांति समाप्त हो जाती है। एडवेंचरर्स और सोल्जर्स इकट्ठा होते हैं और मोमोन को किंगडम का हीरो बताते हैं। दूसरी तरफ औरा बचे एट फिंगर्स लीडर्स को पकड़ लेती है और उन्हें Ainz Ooal Gown का नौकर बना देती है। बहारूत एम्पायर में फलूडर पैराडाइन एम्परर जिरकनिव रून फॉरलॉर्ड एल निक्स को बताता है कि Ainz Ooal Gown की जांच करते समय इस कंक्लूजन पर पहुंचता है कि मैजिक कास्टर उसकी मैजिकल पावर के लेवल में उससे ज़्यादा या बराबर है। एंज से पर्सनली मिलने की इच्छा रखते हुए जिरकनिव फलूडर को एडामेंटाइट एडवेंचरर मोमोन को भी इन्वेस्टिगेट करने का ऑर्डर देता है।